नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। आपको वो सब तो याद होगा जब शराब घोटाले में मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया जा रहा था या गिरफ्तार किया जाने वाला था। उस समय अरविंद केजरीवाल से लेकर के इनकी सरकार के तमाम दूसरे मंत्री, सौरभ भारद्वाज से लेकर के, और तब तक आतिशी तो मंत्री भी नहीं बनी थी, प्रवक्ता थी, सौरभ भारद्वाज भी प्रवक्ता थे। ये तो जब इनके मंत्री जेल जाने शुरू हुए उसके बाद मंत्री बनाए गए। लेकिन ये सब आसमान सिर पर उठा रहे थे ये कहते हुए कि साहब चूंकि शिक्षा मंत्री के तौर पर एक ऐसा मॉडल स्थापित कर दिया है मनीष सिसोदिया ने कि दुनिया भर के देशों के प्रतिनिधि भी उस, उसको देखने के लिए, उसको समझने के लिए, जानने के लिए दिल्ली के दौरे कर रहे हैं। और दिल्ली में तो जैसे एजुकेशन सेक्टर में एक क्रांति आ गई है, इसी तरह की बातें इन्होंने की थी। और जो इनके विज्ञापन हैं, जो इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हैं, यानी मनीष सिसोदिया जब जेल चले गए तब भी इन लोगों ने किस-किस तरह की बातें करी, किस-किस तरीके से दिल्ली के शिक्षा मॉडल की और शिक्षा क्रांति की दुहाई दी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो दिल्ली की जनता, दिल्ली के परिवारों को अच्छी शिक्षा मिले ये चाहते ही नहीं है, इसलिए मनीष सिसोदिया को उठा करके जेल में डाल दिया गया। और ये भी याद होगा आपको कि फर्जी तरीके से बच्चों के हाथों के लिखे हुए चिट्ठियां, पत्र, प्ले कार्ड वो, वो भी मीडिया को जारी किए गए थे कि साहब बच्चे कितने दुखी हैं मनीष चाचा के जेल भेजे जाने से। अब सब जानते हैं कि मनीष सिसोदिया को नई आबकारी नीति में भ्रष्टाचार करने, शराब कारोबारियों के पक्ष में ही नई आबकारी नीति बनाने, उसका अनुमोदन करने, उसको लागू करने और साउथ ग्रुप से 100 करोड़ से ज़्यादा की रिश्वत पकड़ने के आरोप में गिरफ्तार किया गया और तिहाड़ भेजा गया। अब उनके गुरु यानी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी तिहाड़ में ही हैं।
ऐसे मौसम में दिल्ली हाई कोर्ट में एक जनहित याचिका लगाई गई और अशोक अग्रवाल जो वकील हैं उन्होंने इसकी पैरवी की और उन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट के सामने बाकायदा तथ्य रखे, दस्तावेज रखे, फोटोग्राफ और दूसरी चीजें रखी और ये साबित किया कि दिल्ली के जो स्कूल हैं उनकी हालत बेहद खराब है। खास तौर से उत्तर पूर्वी दिल्ली के स्कूलों की तो बहुत खराब हालत। तो सोमवार 8 अप्रैल को दिल्ली हाई कोर्ट के जो कार्यकारी इस समय जस्टिस हैं, कार्यकारी चीफ जस्टिस मनमोहन सिंह और जस्टिस प्रीतम सिंह, उनकी बेंच ने सुनवाई की। प्रीतम सिंह अरोड़ा साहब, उन्होंने सुनवाई की और जो जिस शिक्षा मॉडल का ये ढोल पीटते रहे हैं उसका एक तरीके से हाई कोर्ट में सुनवाई के दौरान बैंड बज गया। और खुद हाई कोर्ट के इन दोनों जस्टिस ने ये कहा कि स्कूलों की हालत बहुत खराब है, प्रचार करने के बजाय जमीन पर काम किए जाने की जरूरत है। अब चूंकि ऐसी सुनवाई के समय जो भी दिल्ली सरकार के एजुकेशन सेक्रेटरी हैं वो मौजूद थे, तो डांट और फटकार उनको लगी, उनको लगी मतलब केजरीवाल सरकार को लगी। और खास तौर से इस बेंच ने ये कहा कि आपका काम ये नहीं है कि आप बैठ करके अखबारों में विज्ञापन दें और बताएं कि सरकारी स्कूलों में सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा है। एक कक्षा में 144 बच्चे बैठ रहे हैं, इससे ज्यादा खराब स्थिति और क्या हो सकती है। और जो याचिका पेश की गई थी हाई कोर्ट के सामने, उसमें एक्चुअल में ये बताया गया कि राजधानी के कई स्कूलों में बच्चों के बैठने की सभी बेंचें टूटी हुई हैं, उनके बैठने की व्यवस्था तक सही नहीं है। कहीं-कहीं स्कूल जो हैं वो टीन की बिल्डिंग में चल रहे हैं, कहीं पर स्कूल में 6000 बच्चे हैं, एक कमरे में दो-दो क्लास के बच्चे बैठाए जा रहे हैं और स्कूलों में बच्चों को समय से किताबें ना मिलने की शिकायत भी इस याचिका में की गई थी। और जैसा मैंने कहा कि ज़्यादातर ऐसे स्कूल उत्तर पूर्वी दिल्ली में स्थित हैं। अशोक अग्रवाल जिन्होंने ये पीआईएल लगाई, उन्होंने ये सारी जानकारियाँ हाई कोर्ट में दी। तो इस पर शिक्षा सचिव ने कोर्ट के सामने ये माना, ये स्वीकार किया कि साहब सभी कमियाँ जो हैं वो स्कूलों में मौजूद हैं और पिछले महीने खुद वो इन स्कूलों के दौरे पर गए थे और ये गड़बड़ियाँ उन्होंने खुद अपनी आँखों से देखी हैं। तो इस पर हाई कोर्ट ने उनकी जम कर के क्लास लगाई और शिक्षा सचिव से ये कहा कि आप तो शिक्षा सचिव हैं और आपको ये सब जानकारी है, होनी चाहिए। जमीन पर जाना आपका काम है, सरकार का काम है। और इस रिपोर्ट के मुताबिक तो स्कूलों की हालत बहुत ही गड़बड़ है। असली दिक्कत यह है कि बड़े अधिकारियों के बच्चे इन स्कूलों में नहीं पढ़ रहे हैं, इसलिए आपको वहाँ से कोई शिकायत भी नहीं मिलती है। तो कोर्ट ने शिक्षा में गड़बड़ी की वजह से जो अपराध बढ़ रहे हैं उनको भी अंडरलाइन किया। हाईकोर्ट का कहना था कि ताज्जुब की बात नहीं है कि दिल्ली की जेलें भरी हुई हैं, तिहाड़ जेल की क्षमता दस हजार है, लेकिन वहां तेईस हजार कैदी। ऐसा इसलिए क्योंकि स्कूल ठीक से काम नहीं कर रहे हैं। क्या आप इनके बीच में संबंध को समझ रहे हैं? और हाई कोर्ट ने दिल्ली के शिक्षा विभाग से कहा कि वो स्कूल में सामने लाई गई इन कमियों को जल्दी सही करे। कोर्ट ने शिक्षा सचिव से प्रश्न पूछा कि अगर ये सब गड़बड़ियाँ हैं तो शिक्षा विभाग के लोगों पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं? और कोर्ट ने शिक्षा सचिव से स्कूल में किए गए काम और कार्रवाई को लेकर के एक हलफनामा देने के लिए भी दिशा निर्देश जारी किए हैं। इससे ये बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है कि अरविंद केजरीवाल और उनके जो सहयोगी मनीष सिसोदिया, जो एजुकेशन मिनिस्टर भी, लेकिन कुल मिलाकर के उनके पास अठारह महकमे हैं, अठारह मंत्रालय उनको दिए हुए थे, जिनमें आबकारी मंत्रालय भी था। और नई आबकारी नीति क्यों लाई गई और फिर जब उसमें गड़बड़ियाँ पाई गई, रिश्वत पकड़ने की बात आई, साउथ ग्रुप के इन्वॉल्व होने और बहुत सारे शराब कारोबारियों के द्वारा पूजापा चढ़ाए जाने के मामले सामने आए और चीफ सेक्रेटरी ने जब एलजी को रिपोर्ट बना करके दी और एलजी ने सीबीआई जाँच बैठवा दी, उसके बाद तुरंत बाद आनन फानन में वो नई आबकारी नीति केजरीवाल सरकार ने वापस भी ले ली।
लेकिन तब तक तो बहुत देर हो चुकी थी। अब तो ये मामला इतना तूल पकड़ चुका है जिसका कोई हिसाब किताब नहीं है। खुद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल तक गिरफ्तार हो चुके हैं और इस समय तिहाड़ जेल में हैं। लेकिन अगर अभी भी इनके दूसरे नेताओं की आप बातें सुने तो इनके दुस्साहस पर आश्चर्य होता है। शराब घोटाले में आकंठ डूबी हुई सरकार नीचे से लेकर के ऊपर तक हर एक पर आरोप। एक दिन पहले सोमवार को ही जब ये दिल्ली हाई कोर्ट में स्कूलों की बदहाली की सुनवाई हो रही थी, उस दिन भी अरविंद केजरीवाल के एक प्यारे राजेंद्र नगर से एमएलए दुर्गेश पाठक से ईडी छह घंटे तक पूछताछ कर रही थी। अरविंद केजरीवाल के पीए विभव कुमार से भी पूछताछ कर रही थी। और आतिशी मार्लेना हो, सौरभ भारद्वाज हो, इन सब पर भी तलवारें लटकी हुई हैं। कब इनको समन मिल जाए कहा नहीं जा सकता है। ऐसे में भी ये लोग कहते हैं कि साहब जो सत्येंद्र जैन हैं उनको तो इसलिए मोदी सरकार ने गिरफ्तार कर लिया कि यहाँ जो मोहल्ला क्लिनिक बनाए गए और पूरी दुनिया के लोग चमत्कृत हैं कि अरे दिल्ली में क्या मॉडल बनाया है मोहल्ला क्लिनिक का। वो मोहल्ला क्लिनिक भी जो आवारा पशु हैं उनके एक तरीके से घर और अड्डे बने हुए हैं, उनके आसपास इतनी गंदगी के ढेर लगे हुए हैं। आप गूगल करोगे तो मोहल्ला क्लिनिक के बाहर की गंदगी आपको दिखाई दे जाएगी। और जो एजुकेशन सेक्टर का हाल है, जो बदहाली है, वो तो दिल्ली हाई कोर्ट की फटकार के बाद अब सुर्खियों में है। तो ये अभी भी बेशर्मी के साथ, बेहयाई के साथ इन्हीं चीज़ों को इंगित करते रहते हैं, इन्हीं पर दावा ठोकते रहते हैं। लेकिन वस्तु स्थिति क्या है, ये दिल्ली हाई कोर्ट की सुनवाई और दिल्ली हाई कोर्ट की फटकार से स्पष्ट हो जाता है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।